इसी अखब के इंडिया वर्सिस पाकिस्तान मैच में इंडिया ने पाकिस्तान के पसी नहीं नहीं खून भी निकाल दिये कैसे चली जानते हैं दीए लास्ट मैच जो की बारिश की वज़े से रद्ध हो गया था उसमें मज़े की बात यहीं कि जो चार बैट्समेन जल्दी आउट हो गये थे उन्होंने ही पाकिस्तान को पेल दिया रोहिट शर्मा 56 रंट हो के शुबन गिल 58 रंट हो के और उसके बाद विराट कोली ने जो जल्वे दिये हैं वो कमाल के थे 94 बोलों का सामना करते हुए विराट कोली ने 122 रंट हो के जिसमें 9 चोके और 3 छके शामिल थे मज़े की बात श्रेयस आयर के इंजड होने की वज़े से केल राउल को जगा मिली और केल राउल ने सीधे शतक से ही बड़े दिनों बाद जबापसी करी उन्होंने 106 गेंदो पर 111 रंट होके जिसमें 12 बाउंडरीज और 2 गगन चुम्बी छक के शामिल थे जब पाकिस्तान की बारी आई तो कुल्दीप यादव ने पाकिस्तान के रीड की हड़ी तोड़ते हुए 5 विकेट निकाल लिये और उसमें भी पाकिस् बेलते हुए इंजड हो गए उनकी नाक से खून बैने लगा उनकी रिकवरी के लिए हम दुआ करते हैं लेकिन पाकिस्तान की हालत बड़ी खराब हुई उनको हमने दिखा दिया कि बाप बाप होता है अगर ये चार मोबाइल नंबर आपके मोबाइल में सेवड हैं तो आप मदद मांग सकते हैं दूसरा अगर कोई सरकारी बाबू पुलिस या मंतरी आपसे रिश्वत मांगता है तो इस केस में आप एंटी करप्चन ब्यूरो के 1064 पर कोल करके शिकायत दर्ज करवा सकते हैं तीसरा अगर आपके साथ कोई ओनलाइन फ्रोड करता है तो इसके आप 1930 नंबर सेव कर लीजिए क्योंकि ये साइबर क्राइम का टोल फ्री नंबर है जिस पर कोल करके आप शिकायत दर्ज करवा सकते हैं चोथा और आखरी अगर आपको किसी दुकान दार या किसी कमपनी से शिकायत हो तो 1915 इस कंजूमर हेलप लाइन नंबर पर कोल करके शिकायत दर्ज करवा सकते हैं वैसे गाईज क्या आपने चारो नंबर सेव कर ली हैं कोमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा कैविन पीटरसन ने विराट कोली को टैक करते हैं पूछा कि क्या आप इसे चांस देंगे विराट कोली ने वीडियो देखने के बाद ये पूछा कि ये छोटा सा सेंसेशन कहां से बिलोंग करता है गाइज उस बच्चे का नाम है शेक शाहिद जिसकी वीडियो आप उपर देख रहे हैं उस छोटे से उस्ताद के लिए एक लाइक तो बनता है आप वीडियो देखके क्या सोच रहे हो चैट सेक्शन में जरूर लिखके बताईएगा उसके पैरेंट्स को लगा कि वो मुंबई इंजिनेरिंग करने के लिए जा रहा है लेकिन किसी को क्या पता था कि वो एक्टर बनना चाहता है उसने अपनी क्लासिस को छोड़के बहुत बार ओडिशन दिये लेकिन वो सफल नहीं हो पाया क्यूंकि उसका बेक्गराउंड इसलिए सफर इतना असान नहीं था लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी उसने ओडिशन देना जारी रखा और फाइनली उसे अपना पहला ब्रेक प्यार का पंचनामा मूवी से मिला जिसका वन लाइनर उसे फेमस बना गया लेकिन उसके बाद आई दो फ्लोप मूवी की वज़ कोई प्रॉब्लम ना हो तो यह उनकी लाइफ की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है गाईज या सीखने लाइक बात यह हैं कि आपका बैग्राउंड चाहे कुछ भी हो जो आप बनना चाहते हैं अगर आपको उस चीज़ पर भरोसा है तो आप जिंदगी में कुछ भी कर सकते हो हुआ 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 है